नमस्कार, अब आप मौसम समाचार सुनिए। उत्तर भारत के लोगों को ठंड से राहत मिलने की उम्मीद नजर नहीं आ रही है। घने कोहरे और शीतलहर की मार ने लोगों को हाल बेहाल कर रखा है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक उत्तर भारत के कई राज्यों में शीतलहर का अलर्ट जारी किया गया है। अगले तीन से चार दिनों तक लोगों को शीतलहर से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, कश्मीर, उत्तराखंड और यूपी के कई इलाकों में तेज शीतलहर चल रही है, जिसकी वजह से ठंड बढ़ गई है। सोमवार को कई स्थानों पर तापमान सामान्य से बेहद नीचे दर्ज किया गया। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली में अगले कुछ दिनों तक कोहरे का असर जारी रहेगा। दिल्ली में आज न्यूनतम तापमान 7 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 18 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया जा सकता है। स्काईमेट वेदर की रिपोर्ट के मुताबिक 23 और 24 जनवरी को ओडिशा में छिटपुट बारिश और गरज के साथ बौछार पड़ने की आशंका है। छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं आंध्र प्रदेश के उत्तरी तट, विदर्भ, केरल, लक्षद्वीप और सिक्किम में एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश के आसार जताए गए हैं। झारखंड में भी लोगों को ठंड से राहत मिलती नजर नहीं आ रही है। हालाँकि धूप अच्छी निकलने की वजह से लोगों को थोड़ी राहत जरूर मिली है। शीतलहर चल रही है, लेकिन शाम होने के बाद लोगों को कपकपी का एहसास हो रहा है। 27 जनवरी तक मौसम के मिजाज में बदलाव की कोई उम्मीद नहीं जताई गई है। दिन में अधिकतम तापमान 23 से 24 डिग्री सेल्सियस के बीच बना रहेगा। वहीं बिहार के लोगों को घना कोहरा और कपकपी वाली ठंड परेशान कर रही है। 26 जनवरी तक कोल्ड डे की संभावना जताई गई है। सोमवार को पटना सहित सत्रह शहरों के न्यूनतम तापमान में गिरावट देखने को मिली। देश की राजधानी दिल्ली का और भी बुरा हाल है। ट्रिपल अटैक से राजधानी दिल्ली के लोग परेशान हैं। कोहरा, शीतलहर और गलन तीनों मिलकर दिल्ली एनसीआर के लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। कोल्ड डे की हालत ऐसी है कि लोग अपने घरों से बाहर निकलने में भी कतरा रहे हैं। मौसम विभाग ने आशंका जताई है कि अभी लोगों को ठंड से राहत नहीं मिलने वाली है। आज दिल्ली में न्यूनतम तापमान 7 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 18 डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद जताई गई है। मौसम का असर यातायात पर भी पड़ रहा है। तेईस जनवरी को घने कोहरे की वजह से देश के विभिन्न राज्यों से दिल्ली आने वाली 28 ट्रेनें देरी से चल रही हैं। कोहरे की वजह से विजिबिलिटी भी काफी कम रही। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले तीन दिनों तक शीतलहर और कोहरे से राहत नहीं मिलने की उम्मीद जताई गई है। घने कोहरे की वजह से कई उड़ान सेवाओं पर भी असर पड़ा है। यूपी के लोगों को भी मौसम ने खासा परेशान कर रखा है। यूपी के आगरा में जीरो विजिबिलिटी दर्ज की गई। वहीं बरेली में 25 मीटर, झांसी में 200 मीटर, वाराणसी, प्रयागराज, लखनऊ और बहराइच में 50 मीटर विजिबिलिटी दर्ज की गई, जबकि राजस्थान के जयपुर में 50 मीटर, बिहार के पटना और गया में 50 मीटर विजिबिलिटी दर्ज की गई। मौसम विभाग ने कहा कि अगले 24 जनवरी तक ऐसे ठंड पड़ने के आसार हैं। पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में गंभीर शीतलहर चलने की उम्मीद जताई गई है। पंजाब और हरियाणा में लोगों को हाड़ कपा देने वाली ठंड से राहत नहीं मिली और कई जगहों पर तापमान सामान्य से नीचे दर्ज किया गया।
पंजाब का बठिंडा भीषण ठंड की चपेट में है, जहां सोमवार को न्यूनतम तापमान चार डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। हिमाचल प्रदेश के कई हिस्सों में बर्फबारी और बारिश के आसार जताए गए हैं। मौसम विभाग के मुताबिक एक ताज़ा वेस्टर्न डिस्टर्बेंस 25 और दूसरा 27 जनवरी से एक्टिव हो सकता है। इसकी वजह से राज्य के मध्य और उच्च पर्वतीय जिलों किन्नौर, लाहौल स्पीति, शिमला, सोलन, सिरमौर, मंडी, कुल्लू और चंबा के कुछ इलाकों में 25 से 28 जनवरी तक बारिश और बर्फबारी का अनुमान जताया गया है। हालांकि मैदानी भागों में 27 तक मौसम साफ रहने के आसार जताए गए हैं। वहीं जम्मू कश्मीर के कश्मीर घाटी इलाके में कड़ाके की ठंड ने लोगों का जीना दुश्वार कर दिया है। न्यूनतम तापमान और भी नीचे गिरने से शीतलहर का प्रकोप तेज हो गया है। आंध्र प्रदेश और यनम में अगले चार दिनों के दौरान एक या दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने के आसार जताए गए हैं। मौसम समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।